दोस्तों, क्या आप भी सोच रहे हैं zero balance bank account open करने के बारे में और आप कंफ्यूज हो चुके हैं कि कौन सा पेमेंट बैंक में बैंक अकाउंट ओपन करें? क्योंकि दोस्तों, जब से पेटीएम पेमेंट बैंक बैंड हो चुका है तब से सब कोई दोस्तों कंफ्यूज में आ चुका है कि कौन सा पेमेंट बैंक बेस्ट है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा पेमेंट बैंक बेस्ट है जिसमें आपको अकाउंट क्रिएट करना है। मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एयरटेल पेमेंट बैंक बेस्ट है या दोस्तों jio Payment Bank बेस्ट है। दोनों का दोस्तों कंप्रोमाइज करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा पेमेंट बैंक बेस्ट है और आपको भी पता चल जाएगा कि कौन सा पेमेंट बैंक बेस्ट है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को सबसे पहले बताता हूं कि एयरटेल पेमेंट बैंक के बारे में, जिसमें दोस्तों एयरटेल पेमेंट बैंक में क्या क्या फैसिलिटी है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि एयरटेल पेमेंट बैंक में आप जीरो बैंक बैलेंस में दोस्तों आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और इसमें दोस्तों आप जैसे ही अकाउंट क्रिएट करते हैं इसमें दोस्तों आप लोगों को जीएसटी चार्ज कटता है। हर साल दोस्तों एक सौ रुपया का जीएसटी चार्ज कटता है एयरटेल पेमेंट बैंक में। इसमें दोस्तों हर मैसेज में आप लोगों को तीस पैसा का चार्ज कटता है। पहले का दोस्तों 10 मैसेज छोड़ के आप लोगों का दोस्तों हर मैसेज में 30 पैसा का चार्ज कटेगा। और दोस्तों Jio Payment Bank में इसमें दोस्तों आपका zero balance bank account open होता है और इसमें आप लोगों को कुछ भी प्रकार का चार्ज नहीं कटता है। इसमें आपका zero balance bank account open हो जाता है, इसमें आपको कुछ भी प्रकार का चार्ज नहीं कटता है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि बेस्ट एप्लीकेशन है Jio Payment Bank, इसी में आपको बैंक अकाउंट ओपन करना है। इसी पेमेंट बैंक के अंदर दोस्तों आप लोगों को अकाउंट क्रिएट करना है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Jio Payment Bank में आप अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, इसका कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा कि किस प्रकार से आप लोग अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड है तो आप पैन कार्ड और आधार कार्ड के मदद से आप Jio Payment Bank में एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को आप लाइक करें। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को लाइव दिखाता हूं कि किस प्रकार से आप लोगों को Jio Payment Bank में अकाउंट क्रिएट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को माई जियो ऐप को इंस्टॉल करना है, प्ले स्टोर में जाकर आप लोगों को इंस्टॉल करना है। इसके बाद आप लोगों को माई जियो ऐप को ओपन करना है। जैसे दोस्तों आप माई जियो ऐप को ओपन करते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है, अपना मोबाइल नंबर डालकर यहाँ पर आप लोगों को अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे दोस्तों आप माई जियो के अंदर अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए। यहाँ पर आपको बैंक का एक ऑप्शन मिलेगा, बैंक के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप बैंक के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पर दोस्तों जितने भी दोस्तों परमिशन आएगा सभी परमिशन को यहाँ पर आप लोगों को अलाउ कर देना है।
जैसे दोस्तों यहाँ पर आप अलाउ कर देते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। नीचे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पेमेंट बैंक ओपन करने के लिए गेट गेट स्टार्ट के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका एयरटेल सिम है या दोस्तों बीएसएनएल सिम है, वीआई सिम है, तो दोस्तों यहाँ से आप लोग अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको जियो की दोस्तों आवश्यकता नहीं है। अगर दोस्तों आपका जियो का भी है तो यहाँ से दोस्तों आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को नंबर को सिलेक्ट करना है, प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ से दोस्तों वेरीफाई किया जाएगा। जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा वेरीफाई सक्सेसफुली हो चुका है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर ओटीपी ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो चुका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक पिन सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक पिन सेट करना है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इंटर पिन, यहाँ पर आपको एक पिन इंटर करना है। कंफर्म करने के लिए दोबारा उसी पिन को यहाँ पर आप लोगों को इंटर करना है और प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपका पिन बन जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एम पिन बनाना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको एक एम पिन भी बना लेना है और प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्रिएट एन अकाउंट, जो कि दोस्तों आप लोगों को इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्रिएट एन अकाउंट इस ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकल कर आ जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग लाइव प्रूफ देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप लोग को टू स्टेप को वेरिफिकेशन करना है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग को प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक ले लेगा। इसके बाद दोस्तों प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका ईमेल आईडी इंटर करना है, जो कि दोस्तों मैं यहाँ पर अपना ईमेल आईडी को इंटर कर देता हूँ। ईमेल आईडी इंटर करने के बाद नीचे आप लोगों को प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं, आपके ईमेल आईडी में एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर आप लोगों को फिलअप करना है। प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों I accept के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक डेबिट कार्ड दिया जाएगा, जिसमें यहाँ पर आप लोग चार्ज देख सकते हैं जीरो, जो कि दोस्तों आप लोग को जीरो चार्ज में कि डेबिट कार्ड भी दिया जाएगा। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रोसीड का ऑप्शन, प्रोसीड के ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों अपना पैन कार्ड नंबर इंटर करना है।
जो कि दोस्तों मैं यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर इंटर कर देता हूँ। पैन कार्ड नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा ग्रीन टिक आ चुका है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर मेरा आधार कार्ड नंबर इंटर करना है, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अपना आधार कार्ड नंबर इंटर कर लेना है। आधार कार्ड नंबर इंटर करने के बाद नीचे आप लोगों को जनरेट ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा। जनरेट ओटीपी के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसमें एक ओटीपी आएगा। ओटीपी देकर यहाँ पर आप लोगों को वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद जैसे ही आप आधार कार्ड को वेरीफाई कर देते हैं, यहाँ पर आपका आधार कार्ड का डिटेल्स आ जाएगा, आपका नाम आ जाएगा, यहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स आ जाएगा। नीचे इसके बाद आप लोगों को प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपका पर्सनल डिटेल्स आ जाएगा, जिसमें यहाँ पर अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है। सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैरिड लिस्ट, जो कि दोस्तों यहाँ पर आपका मैरिड स्टेटस जो भी है, आप मैरिड है तो मैरिड यहाँ पर फिलअप करें या सिंगल है तो सिंगल फिलअप करें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम इंटर करना है, यहाँ पर अपना लास्ट नेम इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अपना फादर का नाम नेम इंटर करना है, अपना फादर का first name second name enter करना है, अपना मदर का फर्स्ट नेम और सेकंड नेम इंटर करना है। जो कि दोस्तों यहाँ पर सब कुछ डिटेल्स फिलअप करने के बाद प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको पूछा जाएगा कि आपका ऑक्यूपेशन क्या है, जिसमें दोस्तों आप क्या काम करते हैं, आप कौन सा कंपनी पर काम करते हैं, यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स फिलअप करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है कि आप कौन सा काम करते हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। आप दोस्तों सैलरीड है तो सैलरीड सिलेक्ट करें, सेल्फ एम्प्लॉय है तो सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट करें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि आपको पैसा कहाँ पर मिलता है, कैश मिलता है या दोस्तों बैंक अकाउंट में मिलता है, यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों का दोस्तों पूछ रहा है कि आपका एनुअल इनकम कितना है, मतलब दोस्तों आपका साल में कितना इनकम है, यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे इस बॉक्स के ऊपर आप लोगों को टिक करना है। नीचे आपको प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों अगले स्टेप के अंदर आप लोगों को पूछा जाएगा कि जिसमें दोस्तों आपका नॉमिनी डिटेल्स, इसमें आप लोगों को एक नॉमिनी रखना होगा जिसमें अपना नॉमिनी डिटेल्स को फिलअप करना है। सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोगों को रिलेशन को सिलेक्ट करना है कि नॉमिनी आपका कौन सा रिलेशन है, यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट करना है। इसके बाद नॉमिनी का फर्स्ट नेम इंटर करना है, नॉमिनी का लास्ट नेम इंटर करना है। यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ दे देना है, जो कि दोस्तों नॉमिनी का जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर फिलअप करना है। आप लोगों को दोस्तों नीचे वाला ऑप्शन पर आप लोगों को टिक करना है, मतलब दोस्तों आपके एड्रेस पर ही दोस्तों नॉमिनी रहता है, तो नीचे वाला ऑप्शन पर आप लोगों को सिलेक्ट करना है और प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इतना करते ही दोस्तों इसके बाद आ जाएगा सब कुछ डिटेल। आप जितने भी दोस्तों डिटेल्स को फिलअप किए हैं सभी डिटेल्स यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस सभी डिटेल्स को आप लोगों को फिर से वेरीफाई कर लेना है, चेक कर लेना है कि अगर आपका दोस्तों कुछ भी गलती हो चुका है तो यहाँ से दोस्तों आप सुधार भी कर सकते हैं।
यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद आप लोगों को सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपका दोस्तों जियो के तरफ से दोस्तों रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। और इसके बाद दोस्तों आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्टार्ट कॉल विथ एजेंट, आप लोग को इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको जियो के तरफ से वीडियो कॉल किया जाएगा, जिसमें आप लोगों को वीडियो कॉल में केवाईसी किया जाएगा, वीडियो कॉल केवाईसी किया जाएगा, जिसमें आपका एक सिग्नेचर लिया जाएगा और इसमें आप लोगों को अपना पैन कार्ड को कुछ इस प्रकार से दिखा देना है। पैन कार्ड को दिखाने के बाद आप लोगों का दोस्तों वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों इतना करते ही आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा जियो के अंदर, जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप jio Payment Bank के अंदर आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।